तो हम मीन लगन के विभिन्न भावों में शनि महादशा के बारे में बात कर रहे थे। अगर आपका शनि मीन लगन में किसी भी भाव में स्थित हो और अगर आपको शनि की महादशा आती हो तो किस प्रकार के रिजल्ट आप लोगों के लिए रहेंगे। इस वीडियो में फोर्थ हाउस के बारे में अभी हम बात करने वाले हैं। तो फोर्थ हाउस में यहाँ बुध के घर में शनि स्थित होंगे और बुध के साथ शनि का रिलेशन काफ़ी अच्छा है। ऐसे में अब आपको बुध को भी देखना पड़ेगा कि आपके चार्ट में बुध कैसी स्थिति में है। यहाँ पे ज़्यादातर केस में अब वो जो शनि है आपको मदद करेगा आपके कैरियर में। सबसे बड़ा जो रोल आपके कैरियर में जो शनि यहाँ प्ले करने वाले हैं वो कहीं ना कहीं आपके कार्य क्षेत्र और आपके कार्यस्थल दोनों पर ही वो प्रभाव डालेंगे इस केस में। तो यहाँ सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपको अपना घरेलू जीवन तो होगा ही होगा, उसके साथ साथ अब आपको कैरियर पे ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना है शनि दशा के दौरान। तो यहाँ शनि स्थित होके लगभग आपके जितने भी जिम्मेदारियां बनती हैं फैमिली के प्रति, अपने घर परिवार के प्रति, उनको भी आप सीरियसली निपटाएंगे और अपने प्रोफेशन पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करेंगे। इसके अलावा ऐसा हो सकता है कि आपको थोड़ी रेस्ट्रिक्टेड लाइफ देखने को मिल सकती है अपने घर परिवार के मामलों में, या कभी-कभी ऐसा होगा जब आप अपने जॉब पे बहुत ज़्यादा फोकस्ड होंगे और थोड़ा सा कभी-कभी कम ध्यान दे सकेंगे अपने घरेलू मामलों पर। लेकिन ऐसा शनि आपको अपने घर परिवार के लिए या संपत्ति के लिए काफ़ी ज़्यादा सीरियस बनाता है। अब आपका जो रोल है फैमिली से रिलेटेड मामलों में वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है इस केस में। तो यहाँ पे शनि का स्थित होना ये दिखाता है कि आप कितना अधिक जिम्मेदारी ले सकते हैं। अब यहाँ बुध का राशि मिथुन है, तो मिथुन राशि में जब भी शनि होगा, ऐसा शनि आपको बहुत ही सोच समझकर डिसीजन लेने के लिए प्रेरित करेगा हमेशा ही। और आपका जो फैमिली के साथ जो कन्वर्सेशन होगा या जो वार्तालाप होगा वो काफ़ी अच्छे तरीके से होगा। अब आपके चार्ट में बुध का मजबूत होना बहुत ही ज़रूरी है और अगर बुध का संबंध शनि के साथ हो तो आप बहुत ही प्रॉपर डिसीजन मेकिंग कर सकेंगे। अगर यहाँ शनि वक्री स्थिति में हो तो ये आपके लिए और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। आपके चार्ट के हिसाब से अगर देखा जाए तो शनि आपके ग्यारहवें भाव और बारहवें भाव को रिप्रेजेंट करते हैं। अब यहाँ आपके धन और संपत्ति संबंधी मामलों में आपके छोटे से छोटे डिसीजन भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मैटर करेंगे इस केस में। तो यहाँ पे अब आपकी जो प्रसिद्धि है, आपका जो मान सम्मान है, आपकी जो प्रतिष्ठा है, वो भी इससे कहीं ना कहीं निर्धारित होगी। लेकिन ऐसा शनि अगर बहुत ज़्यादा पावरफुल है फोर्थ हाउस में तो ये आपको काफ़ी ज़्यादा डिले दे सकता है अपनी दशा के दौरान और आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है कभी-कभी। इसके अलावा कहीं ना कहीं ये शनि आपको थोड़ा मनी माइंडेड बनाएगा। अगर आप कोई बिजनेस में हैं तो आपको बिजनेस पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस देगा और आप अपना काम बहुत ही आसानी से पूरा कर सकेंगे बिजनेस से संबंधित मैटर्स में। लेकिन यहाँ आपको बहुत ज़्यादा पंक्चुअल होना पड़ेगा, खुद की क्षमताओं का बेहतर से बेहतर इस्तेमाल करना पड़ेगा और खुद के मामलों में हमेशा ही कॉन्फिडेंट रह के आगे बढ़ना पड़ेगा। अब शनि यहाँ स्थित है तो निश्चित रूप से परिवार के सदस्यों के साथ कभी ना कभी आपके मतभेद जरूर रहेंगे शनि दशा के दौरान, और कभी-कभी आप अपनी फैमिली से थोड़ा कम सपोर्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
इस प्रकार की स्थिति में शनि वास्तव में आपको अपने खुद के घर या अपने खुद के गाड़ी का सुख दे सकता है, लेकिन उसमें थोड़ा डिले ज़रूर होगा। बट आपका जो एफर्ट है, एफर्ट आप कितना लगा रहे हैं किसी भी पर्टिकुलर काम में, वो यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब शनि का फोर्थ हाउस में स्थित होना वैसे तो हम उतना अच्छा नहीं मानते, क्योंकि ये सुखों में कहीं ना कहीं कमी करता है और आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है सुखों को प्राप्त करने के लिए। और शनि वैसे भी बहुत ज़्यादा आपको सुखों की तरफ अट्रैक्ट नहीं करता, यानी आप बहुत ज़्यादा लेविश लाइफ स्टाइल और वो सब पसंद नहीं करेंगे। बट शनि का जो सबसे बड़ा रोल है आपके करियर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है इस केस में। अब यहाँ पे शनि आपके चार्ट में बारहवें घर के भी स्वामी, बारहवें घर के स्वामी होने की वजह से कुछ हद तक ये चांसेज हैं कि शनि दशा के दौरान आप किसी दूसरे स्टेट में सेटल होंगे या विदेश में सेटल हो सकते हैं और आपकी लंबी दूरी की यात्राएं बार-बार होती ही रहेंगी। इवन आपकी काफ़ी बार विदेश यात्राएं भी हो सकती हैं शनि दशा के दौरान। अब इसमें एज का फैक्टर भी बहुत बड़ा है कि शनि की महादशा आपको कौन से एज पीरियड में आ रही है और आप उस समय क्या कुछ कर सकते हैं, किस तरीके से आप निर्णय लेंगे, किस तरीके से आप सोच विचार करेंगे और जीवन में आगे बढ़ेंगे और आपके पास कितने रिसोर्सेज अवेलेबल हैं जब ये दशा आपको आ रही है तब। तो ऐसे कंडीशन में कहीं ना कहीं आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आपके ज्ञान और आपकी क्षमताओं का बहुत ज़्यादा असर पड़ जाता है इस महादशा पर। अब यहाँ पे शनि स्थित हैं तो सबसे पहले शनि आपके सिक्स्थ हाउस को एस्पेक्ट करेंगे, जहाँ वो सिंह राशि को एस्पेक्ट कर रहे हैं। अब वैसे तो अगर देखा जाए तो शनि के लिए सिंह राशि एक शत्रु राशि मानी जाएगी, लेकिन यहाँ पर क्योंकि सिक्स्थ हाउस है और अगर आपका सूर्य बहुत ज़्यादा मजबूत हुआ चार्ट में, तो ऐसा शनि आपको वर्क प्लेस पे काफ़ी अच्छी स्थिति देगा, जहाँ पर आपको हालाँकि हार्डवर्क फिर भी करना पड़ेगा, लेकिन कहीं ना कहीं आप थोड़ा बेटर फील कर सकेंगे और जो आप डिसीजन लेंगे अपनी डेली लाइफ के मामलों में वो आपके करियर में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा। तो यहाँ पे आपका थोड़ा सा भी प्रयास या एक छोटे से छोटा भी डिसीजन आपकी लाइफ को बदल सकता है। अब शनि तीसरी दृष्टि सिक्स्थ हाउस पर डाल रहे हैं, तो ऐसे केस में आपको अपने जो लीगल इश्यूज हैं उनको निपटाने में मदद मिलेगी शनि के द्वारा, लेकिन यहाँ आपके प्रयास काफ़ी ज़्यादा अहमियत रखेंगे। इसके बावजूद भी तीसरी दृष्टि सिक्स्थ हाउस पर होने से कभी-कभी आपके कुछ मामले बहुत लंबे समय तक अटक भी सकते हैं। अब यहाँ पे सिक्स्थ हाउस पर दृष्टि है तो निश्चित रूप से अब आपको अपना रूटीन बहुत अच्छे से रखना पड़ेगा, आपको प्रॉपर काम करना पड़ेगा, लगभग आपको हर काम को समय पर करना पड़ेगा और अपनी सारी की सारी जिम्मेदारियाँ आपकी पूरी हों समय पर, आपको इसके लिए बहुत ज़्यादा प्रयास करने की ज़रूरत पड़ेगी। तीसरी दृष्टि आपके सिक्स्थ हाउस पर है तो आपको अपने ऑफिस में या अपने काम में ज़्यादा से ज़्यादा समय देना पड़ सकता है और उसके लिए आपको प्रॉपर जो रिवार्ड मिलना चाहिए था वो भी आपको ना ही मिले, ऐसा भी हो सकता है काफ़ी बार। तो यहाँ आपको थोड़ा कम में ही संतोष करना पड़ेगा कभी-कभी और आपको उतना ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी चाहिए। इसके अलावा ऐसा शनि आपको किसी भी प्रकार की बाधा से, किसी भी प्रकार की मुश्किल से हमेशा अवेयर करेगा और कठोर कदम उठाने के लिए आपको तत्पर रखेगा हमेशा ही। तो ऐसे में जो भी लोग स्ट्रगल में फंसे होंगे, जो भी लोग समस्याओं में फंसे होंगे, वो अपनी समस्याओं को आसानी से दूर कर सकेंगे।
अब यहाँ पे सूर्य का रोल भी बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि सूर्य जितना अधिक मजबूत होगा कहीं ना कहीं सिक्स्थ हाउस पर उसका असर अवश्य ही पड़ेगा। अगर सिक्स्थ लॉर्ड आपका मजबूत है तो ऐसे में आप अपनी जो बाधाएं हैं जीवन में, चाहे आपको कंपटीशन को लेके बाधा आ रही है या कोई भी अन्य मैटर आपको ऐसा दिख रहा है, उसको आप आसानी से सुलझा सकेंगे। शनि की तीसरी दृष्टि होने की वजह से अब शनि आपको इस हाउस के प्रति काफ़ी ज़्यादा सीरियस करेगा, जिससे आप अपने डेली लाइफ को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर बनाने का प्रयास करेंगे और अपना पूरा पूरा एफर्ट डालेंगे किसी भी पर्टिकुलर काम में। शनि का यहाँ पर एस्पेक्ट है तो निश्चित रूप से आप अपने शरीर को रोग मुक्त बनाने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे और आप ये ज़रूर कोशिश करेंगे कि जो भी काम आप करने जा रहे हैं या जहाँ पर भी आप फोकस कर रहे हैं लाइफ में, वो पार्ट आपका बहुत ज़्यादा अच्छा हो कहीं ना कहीं। उसके बाद शनि आपके टेंथ हाउस को एस्पेक्ट कर रहे हैं। टेंथ हाउस को एस्पेक्ट करने की वजह से आपको कहीं ना कहीं फैमिली की जिम्मेदारियां तो शनि देंगे ही, लेकिन आपको कैरियर के मामलों में भी बहुत ही ज़्यादा जिम्मेदारियां लेनी पड़ सकती हैं कभी-कभी। इसी प्रकार से आपके कैरियर पर्पज से आपका विदेश में सेटल होना या विदेश यात्रा होना भी बहुत ज़्यादा संभावित है यहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए जो शनि है वो क्योंकि गुरु की प्लेसमेंट आपके लिए बहुत ज़्यादा मैटर करेगी, क्योंकि एक तो लगन भी गुरु का ही है और आपका जो टेंथ लॉर्ड है वो खुद गुरु हैं। ऐसे में अब आपके चार्ट में गुरु की स्थिति कैसी है, गुरु कितना ज़्यादा मजबूत है आपके चार्ट में, किस स्थिति में बैठा है, कौन से भाव में बैठा है, ये बहुत ज़्यादा मैटर करेगा यहाँ पर। तो आपको गुरु का यहाँ पर बलाबल देखना पड़ेगा। इसके साथ साथ कहीं ना कहीं आपको अपने बॉस से या अपने कलीग से थोड़े बहुत मतभेद भी रह सकते हैं और आपकी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से आपको सैलरी नहीं मिल रही या आपको धन लाभ नहीं हो रहा, ऐसा कभी-कभी हो सकता है। फिर शनि का सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट जो आपके लगन पर रहेगा, लगन पर एस्पेक्ट होने की वजह से आपको पर्सनली ऐसा शनि काफ़ी ज़्यादा रेस्ट्रिक्शन में डालता है, आपको कुछ हद तक आध्यात्मिक जीवन जीने के लिए भी प्रेरित करता है, आपको बहुत सारे ऐसे अनुभव देता है शनि जो वास्तव में कोई भी अन्य ग्रह नहीं दे सकता। तो अपनी महादशा के दौरान आपकी पर्सनैलिटी पर भी शनि का बहुत गहरा इम्पैक्ट पड़ने वाला है, जिससे आपको शनि ज़्यादा से ज़्यादा जिम्मेदार बनाएगा, हर काम को करने के लिए तत्पर बनाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा रेस्पॉन्सिबल भी बनाएगा। अब यहाँ पे आपकी एज का सबसे बड़ा रोल होता है। देखिए, आप मान लीजिए किसी को भी ये दशा पाँच से दस साल की आयु में आ रही है, पंद्रह साल की आयु तक अगर आ रही है, तो इससे आपका जो एजुकेशनल कैरियर है वो बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट होने वाला है और आपको अपनी फैमिली से, अपने परिवार से किस प्रकार की परवरिश मिली है, किस प्रकार का सपोर्ट शुरुआत में मिला है, इसका बहुत बड़ा रोल आपके कैरियर में और आपके घरेलू जीवन में अब होगा। इसके साथ साथ किसी भी जातक को ऐसी दशा अगर थर्टी या थर्टी फाइव की एज में आती है तो ये कैरियर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगी। अगर आप विदेश जाते हैं अपने कैरियर को लेके या विदेश में सेटल होते हैं तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंस इस दशा का बढ़ जाएगा और ऐसा शनि आपको विदेश में बहुत ज़्यादा प्रगति दे सकता है। इसके साथ साथ आप विदेश के माध्यम से कोई ऐसा इनकम सोर्स ढूंढ सकते हैं जिससे आपको हमेशा रेगुलर इनकम होती रहे।
इसके साथ साथ कहीं ना कहीं थोड़ा सा शनि आपको परेशान करेंगे, क्योंकि यंग एज में ऐसा शनि आपको ज़्यादा से ज़्यादा जिम्मेदारियों का बोझ देगा। ऐसे में अपनी जिम्मेदारियों को हमेशा आपको पूरा करने के लिए तत्पर रहना पड़ेगा। लेटर एज में अगर ऐसी दशा आती है तो आपके कैरियर में शनि बहुत मेजर रोल प्ले करेगा और आप अपने घर परिवार की वजह से, अपने खुद के प्रयासों की वजह से या जीवन में जो भी सफलता आपने शनि की दशा आने से पहले पहले जो अचीव करी है उसकी वजह से अब आप जाने जाएंगे। इसके अलावा ऐसा शनि आपको विदेश ले जा सकता है और आध्यात्मिक जीवन जीने की तरफ भी काफ़ी ज़्यादा अग्रसर कर सकता है।